Sahitya Nidhi में सुनिए पंकज सुबीर की कालजयी कहानी चाबी। पंकज सुबीर की कहानियों में वैविध्यता है, रोचकता है और कल्पनाशीलता भी है। उनकी लिखी हुई कहानी पाठक को बांध के रखने में सक्षम है। प्रस्तुत है कहानी चाबी। सीमा जी नहीं है क्या? रश्मि ने जैसे ही दरवाज़ा खोला तो सामने हाथ में ब्रीफकेस थामे लगभग चालीस पैंतालीस साल का एक आदमी खड़ा था। रश्मि को देखकर उस आदमी के चेहरे पर कुछ उलझन, कुछ प्रश्न भरे भाव उभरे और उसी भाव में उस आदमी ने रश्मि से प्रश्न किया, जी वो बाथरूम में है, कुछ काम है आपको? रश्मि ने उत्तर भी दिया और प्रश्न भी किया, नहीं कुछ खास काम नहीं है, बस आप ये चाबी उनको दे दीजिएगा। उस आदमी ने एक चाबी का गुच्छा रश्मि की ओर बढ़ाते हुए कहा। कुछ उलझन भरे अंदाज में रश्मि ने अपने हाथ आगे बढ़ाया और चाबी ले ली। उनको पता है मैं रोज़ अपनी चाबी यहीं पर छोड़कर जाता हूँ, बता दीजिएगा कि पड़ोस के सुधाकर राव चाबी दे गए हैं। उस आदमी ने रश्मि को उलझन में देखा तो बोला, और बता दीजिएगा कि आज बच्चों को शायद स्कूल से आने में देर हो जाएगी, स्पोर्ट्स वगैरह हैं कुछ स्कूल में। जी। रश्मि अभी भी उलझन में थी। वो आदमी मुड़ा और मुड़कर सीढ़ियाँ उतर गया। रश्मि उस आदमी को जाते हुए देखती रही। जब वो आंखों से ओझल हो गया तो रश्मि दरवाज़ा बंद करके अंदर आ गई। रश्मि यहाँ इंदौर कोई परीक्षा देने आई है। ये उसकी सहेली दीप्ति के भाई का घर है जहाँ वो ठहरी हुई है। कौन था रश्मि? सीमा ने बाथरूम से निकलते हुए पूछा। कोई चाबी देने आए थे, कह रहे थे आपको पता है। रश्मि ने हाथ में पकड़ी हुई चाबी को हवा में हिलाते हुए उत्तर दिया। अच्छा, वो बाजू वाले सुधाकर होंगे, वहाँ टीवी के पास रख दो चाबी। सीमा का स्वर कुछ गहरा हो गया। और हाँ, वो ये भी कह रहे थे कि उनके बच्चे आज स्कूल से देर से आएंगे, कोई स्पोर्ट्स वगैरह है स्कूल में। रश्मि ने टीवी के पास चाबी रखते हुए कहा। हम्म, ठीक है। सीमा का स्वर अभी भी असहज है। ये रोज़ रख कर जाते हैं चाबी? रश्मि ने प्रश्न किया। हाँ, तुम भी नहा लो, तब तक मैं नाश्ता बना देती हूँ। सीमा ने बात को दूसरी तरफ मोड़ दिया। रश्मि जब तक नहा कर निकली तब तक सीमा नाश्ता बना चुकी थी। आ जाओ, पहले नाश्ता कर लो, नहीं तो ठंडा हो जाएगा सब। रश्मि को निकलते देखा तो सीमा ने कहा। दोनों नाश्ता कर ही रहे थे कि सीमा का मोबाइल बजा। हाँ भाई साहब, चाबी मिल गई है। रश्मि ने बता दिया है मुझे कि आज बच्चे देर से आएंगे। आप चिंता मत करिए, मैं कहीं नहीं जा रही हूँ आज, दिन भर घर पर ही हूँ। जब भी वो आएंगे चाबी दे दूँगी। सीमा ने कुछ मीठे स्वर में कहा।
हाँ हाँ, आप बिल्कुल निश्चिंत रहिए। अगर आपको देर होती भी है तो मैं उनको कुछ हल्का फुल्का यहीं पर खिला दूंगी, सीमा ने एक बार फिर किसी बात के उत्तर में कहा और कॉल डिस्कनेक्ट कर दिया। वही चाबी देने वाले थे क्या? रश्मि ने पूछा। हाँ, वही थे, सीमा ने उत्तर दिया। कर लो कर लो, कुछ दिन और कर लो दूसरे के बच्चों की केयर, जब तक अपने नहीं हो जाते हैं, रश्मि ने शरारत से मुस्कुराते हुए ठिठोली की। अरे तुमने जलेबियाँ तो बिल्कुल ही नहीं ली हैं, यहाँ की फेमस जलेबियाँ हैं ये, सीमा ने बात को पलट कर दीप्ति के प्लेट में जलेबियाँ रखते हुए कहा। ये पड़ोस में ही रहते हैं? रश्मि ने जलेबी कुतरते हुए पूछा। हाँ, ये उस तरफ का घर उनका ही है। अच्छा बताओ, तुम खाने में क्या खाओगी? मेरी तो इच्छा है कि आज आलू के पराठे और टमाटर की चटनी का लंच किया जाए। सीमा ने बात को एक बार फिर पलट दिया। वाओ, गुड चॉइस, रश्मि ने उत्तर दिया। चलो फिर ठीक है, तुम नाश्ते के बाद जाकर पढ़ना, मैं ज़रा कुछ घर की हालत ठीक कर लूँगी, फिर लंच की तैयारी, सीमा ने कहा। नाश्ते के बाद दोपहर तक रश्मि पढ़ाई करती रही, लेकिन उसने देखा कि भाभी का मोबाइल हर घंटे आधे घंटे में बज उठता है। हर बार उसी पड़ोसी का फ़ोन होता है और हर बार वो कोई काम बताता है। हर बार भाभी आत्मीयता से उत्तर दे रही हैं। क्या है ये सब? मेरे साथ कोई ऐसा करे तो मैं तो इरिटेट होकर खींच ही पड़ूँ, मगर भाभी हर बार पूरे पेशेंस के साथ बात कर रही हैं, कहीं कोई झुंझलाहट नहीं, कोई खींच नहीं। ओहो, सच कहती थी दीप्ति, आपके हाथ के बने आलू के पराठों का कोई जवाब नहीं, रश्मि ने प्रशंसात्मक स्वर में कहा। सीमा ने लंच में आलू के पराठे, टमाटर की चटनी और खीरे का रायता बनाया है। दोनों साथी खाने बैठी हैं। अचानक किचन में रखा सीमा का मोबाइल बजा। सीमा उठने को ही थी कि रश्मि ने हाथ पकड़कर रोक दिया। अब चैन से खाना तो खा लो, ऐसा भी क्या होंगे वही आपके पड़ोसी, बाद में कॉल कर लेंगे। सीमा कुछ अनमने भाव से वापस बैठ गई। मोबाइल कुछ देर तक बजकर चुप हो गया। कुछ देर बाद मोबाइल फिर बजा। सीमा ने कसमसा कर रश्मि की तरफ देखा। नहीं, कुछ नहीं, बजने दो, पहले आप खाना खाओ बैठकर, कहते हुए रश्मि ने एक हाथ से सीमा का हाथ पकड़ लिया। मोबाइल बजकर बंद हुआ, फिर बजा, फिर बजा और बजता रहा। मोबाइल की घंटी मानो झुंझला झुंझला कर बज रही थी कि कोई तो उठाओ मोबाइल, और वही झुंझलाहट रश्मि के मन में भी हो रही थी। जब तक वे दोनों खाते रहे तब तक मोबाइल की घंटी पार्श्व संगीत की तरह बजती रही।
खाना खाकर रश्मि अपनी प्लेट किचन में रखने गई तो देखा कि भाभी का मोबाइल पंद्रह मिस कॉल की सूचना दे रहा है। अजीब है ये भी, किसी की प्राइवेसी का कोई ध्यान ही नहीं है। अरे भाई, यदि कोई कॉल अटेंड नहीं कर रहा है तो इसका मतलब ये है कि वो अभी व्यस्त है, कुछ देर बाद कॉल कर लो। ये क्या बात हुई कि दनादन दनादन एक के बाद एक कॉल करते ही जा रहे हैं। बड़े शहरों में रहने वाले लोगों में इतना भी मैनर्स नहीं होता क्या? रश्मि अंदर ही अंदर भुनभुना रही थी, प्रत्यक्ष में कुछ बोल नहीं पा रही थी, पता नहीं क्या बात हो। इतने में किचन प्लेटफॉर्म पर रखा मोबाइल फिर बजा। सीमा ने फुर्ती से अपने हाथ पोछे और मोबाइल उठा लिया। हाँ भाई साहब, वो दीप्ति की सहेली आई हुई है ना, तो बस उसी के साथ खाना खा रही थी। मोबाइल यहाँ किचन में रखा था, आवाज़ ही नहीं आई रिंग बजने की। सीमा ने कुछ शर्मिंदगी से भरे स्वर में कहा। जी जी मुझे पता है, आपको चिंता हो जाती है, सीमा ने कॉल करने वाले की किसी बात के उत्तर में कहा। नहीं अभी तो नहीं, जी जी ठीक है, सीमा ने कहा और कॉल डिस्कनेक्ट करके रख दिया। रश्मि को पता नहीं क्यों ऐसा लगा कि कॉल डिस्कनेक्ट करने के बाद भाभी उससे नज़रें चुरा रही हैं या किसी प्रश्न का उत्तर देने से अपने आप को बचा रही हैं। मुझे क्या पड़ी है, मैं कौन यहाँ हमेशा के लिए रहने आई हूँ, किसी के पर्सनल जीवन में मैं क्यों दखल दूँ। मुझे तो दो तीन दिन रहना है और फिर वापसी। मगर फिर भी कुछ अटपटा तो लग ही रहा है। रश्मि सोच में डूबी धीरे धीरे सौंफ का एक एक दाना हथेली पर से उठा उठा कर मुंह में रखती जा रही थी। चलो अब तुम अपनी पढ़ाई में लगो, नहीं तो हम दोनों गप्पे मारने बैठ गए तो तुम्हारी पढ़ाई धरी की धरी रह जाएगी। कल परीक्षा दे लो, फिर रात को हम बैठकर लड़ाएंगे सारी गप्पे। सीमा ने उसे डाइनिंग टेबल पर बैठे देखा तो कहा। परीक्षा को लेकर रश्मि सारी तैयारी करके ही आई है, अब तो बस यूं ही उलट पुलट कर देखना है सब। फिर भी अपने कमरे में जाकर जब पढ़ने बैठी तो शाम तक पढ़ती रही, तब तक जब तक कि दीप्ति के भैया ऑफिस से नहीं आ गए। रश्मि, तुम्हारे भैया बुला रहे हैं चाय पीने, आ जाओ थोड़ी देर। अब छोड़ो किताबें, कहीं कल सिर न दुखने लगे परीक्षा में। सीमा की आवाज़ आई तो रश्मि किताबें रखकर उठ खड़ी हुई। अरे बाप रे, कितनी शाम हो गई है, पढ़ते पढ़ते पता ही नहीं चला। आ जाओ चाय पी लो, थोड़ा रिलैक्स हो जाओ। भैया ने उसे देखा तो मुस्कुरा कर बोले। चाय पीने के दौरान भी सीमा का मोबाइल दो तीन बार बजा और हर बार सीमा ने लगभग वैसे ही उत्तर दिए जैसे वो सुबह से रश्मि सुन रही थी। जी भाई साहब, अभी बच्चे तो नहीं आए हैं, जी मैं खिला दूंगी।
रश्मि ने देखा कि भैया सीमा की बातों की तरफ ध्यान ही नहीं दे रहे हैं। वो चुपचाप अपने मोबाइल से खेलते हुए चाय पी रहे हैं। रश्मि को एक बार फिर से अजीब लगा। दिन भर का थका हारा पति घर आया है, ऐसा भी क्या कि पति तो चुपचाप चाय पी रहा है और ये बातों में लगी हैं। रश्मि के अंदर की ननद सिर उठाने लगी, मगर फिर उसने अपने आप को कंट्रोल किया। रात को क्या बन रहा है भाई? सीमा ने कॉल डिस्कनेक्ट किया तो भैया ने पूछा। कुछ हल्का ही बनाऊंगी रात को, कल रश्मि की परीक्षा है सुबह, रात को हैवी खाना ठीक नहीं रहेगा। सीमा ने चाय के कप उठाते हुए उत्तर दिया। सीमा उठकर किचन में चली गई और रश्मि भैया से बतियाने लगी। दरवाजे की घंटी सुनकर सीमा किचन से निकली और टीवी के पास रखी चाबियां उठाकर दरवाजे की तरफ बढ़ गई। जी भाई साहब, बच्चे तो अभी तक नहीं आए, शायद देर से आएंगे। सीमा का स्वर दरवाजे के पास से आ रहा था। कुछ देर बाद सीमा दरवाज़ा बंद करके फिर से किचन में चली गई। भैया, रश्मि से नहीं रहा गया, क्या है ये सब, कौन है ये? ये भैया के चेहरे के भाव बदल गए। तुम्हारी भाभी ने तुमको कुछ नहीं बताया? नहीं तो? रश्मि को लगा कि उसका प्रश्न शायद गलत हो गया है। हम्म, इतना कहकर भैया कुछ देर चुप हो गए। हाथ के मोबाइल को टेबल पर रखा और चश्मा भी आंखों से उतार कर टेबल पर रख दिया। ये पड़ोस में ही रहते हैं, सुधाकर राव नाम है, भैया ने कहना शुरू किया। जब इनके बच्चे छोटे थे तभी इनकी पत्नी चल बसी थी। तब से इन्होंने अपने दोनों बच्चों को माँ बाप की तरह पाला। बच्चों को कभी भी माँ की कमी नहीं महसूस होने दी। साल भर पहले जब यहाँ पड़ोस में रहने आए तो हम लोग भी सहयोग करने लगे। ये ऑफिस जाते समय इसी प्रकार सीमा के पास घर की चाबियाँ छोड़ जाते। बच्चे दोपहर के बाद स्कूल से लौट आते, चाबी लेकर घर चले जाते। उसके बाद सीमा शाम तक कई चक्कर लगाकर देखती रहती कि बच्चों को कुछ ज़रूरत तो नहीं है। कभी बच्चों के लिए बाज़ार से कुछ लाना होता तो इनको फ़ोन करके बता देती या इनका ही फ़ोन आ जाता। सब कुछ ऐसे ही चल रहा था। बात को बीच में छोड़कर भैया कुछ देर के लिए रुके। ऐसे ही चल रहा था कि अचानक अभी महीने भर पहले इनके बच्चों के स्कूल ऑटो को एक ट्रक ने टक्कर मार दी और कहते कहते भैया ने बात को बीच में ही छोड़ दिया। डॉक्टरों के अनुसार ये अभी भी उस सदमे से बाहर नहीं आए हैं। अभी भी समझते हैं कि इनके बच्चे स्कूल से आएंगे, कहीं आ तो नहीं गए होंगे। आए तो ऐसा ना हो कि हम लोग कहीं गए हों और बच्चे चाबी के लिए परेशान हों। बस यही सब सोचते रहते हैं और दिन भर सीमा को फ़ोन करते रहते हैं। कभी बच्चों के खाने की चिंता करते हैं, कभी देर होने की, कभी कुछ और। सीमा अपने हिसाब से हैंडल करती रहती है। भैया का स्वर उदासी में डूब चुका था। वो अभी भी उसी समय में जी रहे हैं, उससे बाहर नहीं आ पा रहे हैं। विश्वास नहीं कर पा रहे हैं कि अब कोई नहीं आएगा, कोई नहीं आएगा इस चाबी को लेने, कोई नहीं।
रश्मि स्तब्ध अवस्था में बैठी हुई थी और भैया मानो अपने आप से ही बातें करते हुए बुदबुदा रहे थे। अभी आप सुन रहे थे पंकज सुबीर जी की लिखी हुई कहानी चाबी। स्वर दिया था मैंने, यानी सीमा सिंह।